हेलो दोस्तों तो चलिए आज हम बनाते हैं मूंग दाल के लड्डू। इतनी अच्छी बनेगी ना कि बेसन के लड्डू भी खाना आप छोड़ देंगे। इतनी अच्छी बनती है, मात्र दो से तीन चीज़ें लगेंगी इसमें मूंग दाल के लड्डू बनाने के लिए। तो चलिए इसमें क्या क्या लगेगा, कैसे बनेगा मैं बताती हूँ। मैंने मूंग दाल लगभग एक कटोरी दो सौ ग्राम ग्राम में बोलूँ दो सौ ग्राम, अगर कटोरी हो तो एक कटोरी। भिगो के चार पाँच घंटा अच्छे से धो के छन्नी में छान के मैंने ले लिया है। इसके बाद मिक्सर जार में डाल के मैं पीस लूँगी, एक से दो चम्मच बस पानी डालूँगी। पीस के इसे रेडी कर ली मैंने, एक पेस्ट बना ली और पेस्ट बनाने के बाद इसे भूनेंगे। तो इतनी चाहिए, बस एक चम्मच से ज़्यादा नहीं हो सके तो बिना पानी का पीसे, अगर आपका मिक्सर अच्छा है तो। इसके बाद क्या करूँगी, इसी कटोरी से मैंने एक कटोरी दाल लिया था, इसी कटोरी से मैंने आधी कटोरी घी ली हूँ। ये आप याद रखिए, जिस कटोरी से बनाएँगे ना उसी कटोरी से एक कटोरी दाल तो आधी कटोरी उसकी घी रहेगी। लो फ्लेम पे इसे कम से कम कम से कम मूंग दाल को भूनने में टाइम लगता है। अगर आप हाथ लगातार चला रहे हैं तो मीडियम गैस की फ्लेम रख सकते हैं, वरना लो फ्लेम पे करिएगा नहीं, क्योंकि दाल बहुत जल्दी चिपकता है। इसे कुक करेंगे कम से कम 15 से 20 मिनट। 15 से 20 मिनट लो फ्लेम पे, मीडियम फ्लेम पे अगर करेंगे आप, हाथ लगातार चलेंगे तो 12 से 15 मिनट में हो जाएगा। इतना याद रखिए। तो इसे अच्छे से जब तक पूरी ड्राई ना हो जाए तब तक इसे रोस्ट करेंगे। और ये वाली ना मतलब लड्डू इतनी टेस्टी लगती है, मूंग दाल हलवा सबको पसंद है। एक बार लड्डू बना के खा के देखना, तो ये ड्राई हो जाएगा तब तक इसे भूनेंगे। और इसमें ना कुछ नहीं जाएगी, बस शक्कर जाएगी, घी जाएगी, मूंग दाल जाएगी। एक चीज़ और जाती है, अगर आपको डालना हो तो डालिए, नहीं डालना हो तो मत डालिए। पर याद रहे मूंग दाल को चार पाँच घंटा, चार पाँच घंटा अच्छे से भिगो दीजिए, धो लीजिए, पर छन्नी पे डालिए, क्योंकि छन्नी के बाद अब पूरा एक्स्ट्रा पानी निकल जाता है ना, उसके बाद उसे पीसिए। मैंने यहाँ थोड़ा सा ना केसर कलर, ड्राई केसर कलर मैंने डाला है। आपको डालना है तो डालिए, नहीं डालना हो मत डालिएगा, पूरी की पूरी ऑप्शनल है। हो सके तो अगर आपके घर में नॉन स्टिक बर्तन हो उसमें बनाइए, क्योंकि जल्दी चिपकता नहीं। तो ये हो गया लगभग मेरी ड्राई हो गई, मेरी टोटल हो गई थी अठारह से बीस मिनट। इसके बाद मैं इस बर्तन में ले लूँगी, इसे अच्छे से ठंडा कर दूँगी। तो ये प्लेट में मैंने ले ली थी और ठंडा हो गया था। ठंडा होने के बाद मैं इसे बाउल में ले ली हूँ। पहले ही मैंने बना के छोड़ दिया था दस मिनट के लिए, जब पूरा ठंडा हो गया था उसके बाद एक चम्मच घर की कूटी हुई मैंने लिया इलायची पाउडर। इसके बाद मैंने मिक्सर जार में मैंने लिया यहाँ पर शक्कर, जितनी जिस कटोरी से मैंने लिया था दाल उसी कटोरी से भर के मैंने शक्कर को लेके पीस के एक पाउडर बना ली थी। इतनी इजी है ये रेसिपी, क्या बताने, पर टेस्ट सबसे अच्छा। इसमें ना आप थोड़ी सी काजू और बादाम की पाउडर बना लीजिए। लगभग मैंने दो मुट्ठी काजू, दो मुट्ठी बादाम लिया था और अच्छे से पाउडर बना ली। अगर आपको ये भी नहीं डालना तो थोड़ी सी ना दो मुट्ठी कम से कम, यानी आधी कटोरी से भी कम, चौथा भाग, एक कटोरी के चौथा भाग मिल्क पाउडर डाल दीजिए। वो भी ना हो ना तो सबसे अच्छा रहता है ना कि मावा घर में हो थोड़ी सी ना, लगभग पचास सौ ग्राम तो मावा डाल दीजिए। मावा चाहे मिल्क पाउडर चाहे काजू बादाम के पाउडर, इस तीनों में से कुछ भी एक डाल के, यहाँ क्या है ना बैंडिंग चाहिए पकड़ने के लिए, दाल को पकड़ के रखे उसके लिए कुछ चाहिए, तो इसलिए मैंने काजू और बादाम को अच्छे से बिना भुना हुआ पाउडर बना के मैंने इसमें ले लिया।
थोड़ी हल्का सा ड्राई भी रह जाए छोटा छोटा दाना तो घर के लिए लड्डू और देखने में भी अच्छी लगती है। और फटाफट लड्डू बनाइए, उसे मिक्स अच्छे से करना है पाउडर शुगर को। याद रहे, दाल जब पूरी ठंडी हो जाएगी तब। उसके बाद हम इसमें डालेंगे पाउडर शुगर। गरम में डालेंगे तो पूरी फ्लेट हो जाएगी आपकी लड्डू। और ये लड्डू खाएँगी ना तो बेसन के लड्डू भी छोड़ देंगे, घंटों भूनना भी भूल जाएँगी कि घंटों बेसन कौन भूंजेगा। एक बार मूंग दाल के लड्डू बना के अब देखना। और इसके बाद मैं क्या करूँगी, सारे लड्डू बाँध लूँगी। बांधने के बाद मैं इसे रख दूँगी। पहले मैं क्या करी थी, पाँच छः अच्छे हाथों से एकदम साफ बनाई थी मैंने लड्डू, तो पाँच छः लड्डू मैं निकाल के दूसरी प्लेट में रख दूँगी, क्योंकि मैं भगवान को भोग लगाने के लिए रख देती हूँ, अगर अच्छे से बन गया तो। तो इसके बाद क्या करूँगी ना, और जो बाकी रहेगा मैं, तो ये देखिए, और मैंने ये रखा अलग से और ये भगवान के लिए अलग निकाल के रख दिया। तो ये मेरी टोटल लड्डू बन के रेडी हो गई। और फटाफट कमेंट बॉक्स में जाके बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड, फिर कल मिलते हैं नई रेसिपी के।